आपके बहुत काम आने वाले आसान टिप्स। फ्रेंड्स, अपना कीमती समय निकालकर वीडियो को पूरा ही सुनें। फ्रेंड्स, जो मेरे चैनल पर न्यू आते हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। फ्रेंड्स, देख लेते हैं आज की टिप्स हैं क्या। नंबर वन, घर के काम करते समय नाखून कटे हुए रखना बहुत ही ज़रूरी होता है, यानी कि सुरक्षित होता है। नंबर टू, सुबह उठकर खाली पेट पानी पीने से त्वचा हाइड्रेट रहती है। नंबर थ्री, जो महिलाएँ झाड़ू लगाते समय बाल बांधकर नहीं रखती हैं, उनके बालों में धूल आ जाती है। फ्रेंड्स, हमेशा या तो आप झाड़ू लगा रहे हैं या फिर घर का कोई भी काम कर रहे हैं तो अपने सर पर कपड़ा यानी कि सर को ढककर रखना चाहिए। नंबर फोर, जो महिलाएँ नियमित रूप से फेस पैक लगाती हैं, उनकी त्वचा में ग्लो बना रहता है। फ्रेंड्स, कोई भी हो, महिलाएँ हों या फिर लड़कियाँ हों या फिर कोई भी हो, आप अपने चेहरे पर फेस पैक लगाते हैं नियमित रूप से तो आपके चेहरे पर ग्लो बना रह बना रहता है। नंबर फाइव, खाना खाते समय बालों को ढककर रखें ताकि खाने में बालों की गंध ना जाए। फ्रेंड्स, हमेशा खाना खाते समय या बनाते समय अपने बालों को ढककर रखना चाहिए ताकि खाना बना रहे हैं तो बाल आ, कहीं से भी आपके खाने में गिरे नहीं, या फिर आप खाना खा रहे हैं तब भी बालों को ढककर रखना चाहिए कि खाने में आपके बाल आ, की कोई भी गंध ना जाए, यानी कि गंदगी ना जाए। नंबर सेवन, जो महिलाएँ ज़्यादा जंक फ़ूड खाती हैं उनकी त्वचा पर मुहासे आ सकते हैं। फ्रेंड्स, महिलाएँ, पुरुष, बच्चे कोई भी हो, ज़्यादा जंक फ़ूड नहीं खाना चाहिए क्योंकि यह हानिकारक होता है और साथ में आपकी त्वचा पर इससे खाने से मुहासे की समस्या हो सकती है। नंबर नाइन, जो और महिलाएँ गीले हाथों से चेहरे को बार बार छूती हैं उनके चेहरे पर दाने हो सकते हैं। फ्रेंड्स, महिलाएँ हैं या फिर पुरुष हों या फिर बच्चे हों, चेहरे को किसी को भी बार बार नहीं छूना चाहिए। यदि आप अपने चेहरे को बार बार छूते हैं, वो भी गीले हाथों से, तो आपके चेहरे पर दाने हो सकते हैं, इसलिए बार बार नहीं छूना चाहिए। नंबर टेन, हल्दी दूध में डालकर पीने से अंदर के जख्म भर जाते हैं। नंबर इलेवन, खाना खाने से पहले पानी पी लेना चाहिए। फ्रेंड्स, खाना खाने से पहले आपको पानी पी लेना चाहिए ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा खाने की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि पानी जब पिएंगे तो हमारा पेट पहले से ही कुछ भरा हुआ रहेगा। नंबर ट्वेल्व, हल्दी दूध में डालकर पीने से अंदर के जख्म भर जाते हैं। नंबर थर्टीन, जो इंसान खाने के बाद गुड़ खाता है उसकी याददाश्त और उसका पेट कभी भी कमज़ोर नहीं होता है।
नंबर फोर्टीन, दस साल पुराना गुड़ मर्दाना ताकत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। नंबर फिफ्टीन, काले चने वज़न कम करने के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। काले चने खाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। फ्रेंड्स, काले चने हमारे वज़न कम करने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। साथ में काला चना खाने से बाल गिरना भी बंद हो जाते हैं। नंबर सिक्सटीन, बांझ औरत गुड़ के साथ रो, रोटी खाती हैं तो यह उनके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। नंबर सेवनटीन, ज़्यादा देर तक जागने से दिमाग कमज़ोर होता है। नंबर एटीन, कच्ची रोटी खाने से बीमारी आती है। फ्रेंड्स, कच्ची रोटी खाने से बीमारी आती है, इसलिए कच्ची रोटी नहीं खाना चाहिए। रोटी को अच्छे से पकाकर सेक कर खाना चाहिए। फ्रेंड्स, आपको ये टिप्स कैसी लग रही हैं ज़रूर से बताइएगा। फ्रेंड्स, यदि टिप्स अच्छी लगती हैं तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा ही वॉच कीजिएगा, तभी पता चलता है कि वीडियो में है क्या। नंबर ट्वेंटी, रोज़ाना सुबह चालीस मिनट पैदल चलने से आपकी चर्बी पिघलना शुरू हो जाती है। फ्रेंड्स, हमें रोज़ाना चालीस मिनट हो या फिर तीस मिनट हो पैदल चलना बहुत ज़रूरी होता है। जिनके शरीर में ज़्यादा फैट होता है उनकी चर्बी पिघलना शुरू हो जाती है यदि आप चालीस मिनट पैदल चलते हैं तो। नंबर ट्वेंटी वन, क्या आप जानते हैं कि सुबह जागते ही पाँच सेकंड आपको कुछ याद नहीं रह, नहीं होता है। नंबर ट्वेंटी टू, जिनकी बेटियाँ होती हैं उनकी ज़िंदगी में इजाफा होता है, यानी उनकी उम्र बढ़ जाती है। नंबर ट्वेंटी थ्री, चार चीज़ आपको परेशान या बीमारी बीमार कर सकती हैं। ज़्यादा सोना, ज़्यादा बातें करना, ज़्यादा खाना और ज़्यादा लोगों से मेलजोल रखना। फ्रेंड्स, हमेशा आपको ये चीज़ें परेशान करती हैं, जैसे कि बीमार कर देती हैं, जैसे कि आपको ज़्यादा देर तक नहीं जागना चाहिए या फिर ज़्यादा देर तक नहीं सोना चाहिए या फिर आपको ज़्यादा खाना नहीं खाना चाहिए या फिर आपको ज़्यादा लोगों से मेलजोल रखना नहीं चाहिए, क्योंकि यह आपके शरीर को नुकसान देती हैं। नंबर ट्वेंटी फोर, जिनको गुस्सा ज़्यादा आए उनका दिमाग अक्सर ख़राब होता है। नंबर ट्वेंटी फाइव, जो ज़्यादा देर खामोश रहता है वह बहुत ही ज़हीन होता है। नंबर ट्वेंटी सिक्स, जो पानी कम पीते हैं उनके गुर्दे जल्दी ख़राब हो सकते हैं। नंबर ट्वेंटी सेवन, जो रोटी के आ, खाना के बीच में यानी कि खाना खाने के बीच में पानी न पिए वह कभी बूढ़े नहीं हो सकते। फ्रेंड्स, हमें खाना खाने के बीच में कभी भी आ, पानी नहीं पीना चाहिए। इससे यदि आप पानी पिएंगे तो आप जल्दी बूढ़े हो सकते हैं और आप पानी नहीं पिएंगे तो इससे आपकी उम्र पर फ़र्क पड़ेगा, यानी कि आप बूढ़े नहीं हो सकते। नंबर ट्वेंटी एट, अगर फल खाना खाने के बाद खाया जाए तो दांत कभी ख़राब नहीं होते। नंबर ट्वेंटी नाइन, जो लोग बैठे बैठे हाथ पैर हिलाते रहते हैं तो वह अपनी ही बातों में उलझे रहते हैं, उनकी हर चीज़ गड़बड़ होती रहती है, दिमागी उलझन के शिकार होते हैं।
नंबर थर्टी, जो लोग सुबह सवेरे बकरी का दूध निकाल कर पीते हैं उनकी रिस्क में कभी भी कमी नहीं होती है। फ्रेंड्स, बकरी का दूध बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। जो लोग इसका सेवन करते हैं उनको, उनकी कभी भी रिस्क में कमी नहीं होती। नंबर थर्टी वन, दूध पीकर कभी मछली मत खाओ, तुम्हारी जीभ फट जाएगी। फ्रेंड्स, कभी भी दूध के बाद मछली का सेवन नहीं करना चाहिए, ये आपकी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होती है। नंबर थर्टी टू, जोर लगाकर कभी पखाना मत करो, मसाने को नुकसान पहुंचता है। नंबर थर्टी थ्री, लोहे के बर्तन में कभी दूध मत पिया करो, हाजमा खराब होगा। नंबर थर्टी फोर, जिस घर में काली भेड़ मौजूद हो वह वो घर नज़र से हमेशा बचा रहता है। फ्रेंड्स, जिस घर में काली भेड़ रहती हैं उस घर को कभी नज़र नहीं लग सकती, वह घर हमेशा नज़री से बचा रहता है। नंबर थर्टी फाइव, चेहरे पर झाइयाँ हैं तो मुंह पर मक्खन लगाकर सो जाओ, सो जाओ, दो दिन में झाइयाँ गायब हो जाएंगी। फ्रेंड्स, जिनके चेहरे पर झाइयाँ हैं वह रात को मक्खन लगाकर अपने फेस पर आ, सो जाएं, दो दिन के अंदर ही जो झाइयाँ की समस्या है वो गायब हो जाएंगी। फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर से बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और फ्रेंड्स, जो मेरे चैनल पर न्यू आते हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, आज की वीडियो कैसी लगी इसका भी फीडबैक वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। फ्रेंड्स, अपना ख्याल रखिएगा, अपनों का ख्याल रखिएगा। आज की वीडियो बस मेरी यहीं तक।